Hi mommies and daddies, welcome back to MomCom India. हमारे छोटे बेबीज़ का पहला साल बहुत ही क्रूशल होता है उनकी फिजिकल डेवलपमेंट के पर्सपेक्टिव से। इस पहले साल में काफ़ी सारे माइलस्टोन्स वो हिट करते हैं, जैसे नेक कंट्रोल करना, रोल ओवर करना, बैठना, चलना, क्रॉल करना। काफ़ी सारे मेजर फिजिकल डेवलपमेंट्स आपको देखने को मिलते हैं जो टिपिकली एक से डेढ़ साल में पूरे हो जाते हैं। इन फिजिकल डेवलपमेंट्स को सही तरीके से मीट करने के लिए उन्हें हमारी भी ज़रूरत पड़ती है। क्योंकि मेरी बेटी नूर अभी ढाई महीने की है, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हम एज पेरेंट्स अपनी तरफ से क्या कर सकते हैं ताकि बच्चे अपने ये डेवलपमेंट माइलस्टोन सही तरीके से मीट कर सकें। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, पूरा ज़रूर देखिएगा, लाइक बटन हिट कर दीजिएगा अगर वीडियो पसंद आए तो। तो मेरे दो बच्चे हैं एंड दोनों के एक्सपीरियंस से मैं आपको ये बता सकती हूँ कि सबसे ज़रूरी चीज़ जो हम बच्चों के लिए कर सकते हैं वो है एक डेली मसाज रूटीन सेट करना। चाहे कोई भी वेदर हो, बच्चों को रोज़ आपको मसाज देना है और उसके फ़ायदे आप उनकी फिजिकल डेवलपमेंट में देखेंगे। काफ़ी लोगों को लगता है कि मसाज सिर्फ स्किन को नरिश करने के लिए, कॉम्प्लेक्शन को अच्छा करने के लिए, स्किन को सॉफ्ट बनाने के लिए की जाती है, बट ऐसा नहीं है। मसाज के इससे ऊपर बहुत फ़ायदे होते हैं, जैसे कि blood circulation, relaxation, muscle movement, flexibility, body की स्ट्रेचिंग एंड सबसे ज़रूरी स्ट्रेंथ बिल्डिंग, जो उन्हें इन सारे डेवलपमेंट माइलस्टोन्स को मीट करने में मदद करता है। अब मैं आपको मसाज से रिलेटेड कुछ ज़रूरी टिप्स दूंगी, आप इन्हें ज़रूर फॉलो कीजिए और अपने बच्चों में डिफरेंस देखिए। तो सबसे पहले अगर आपके बच्चे बहुत छोटे हैं तो आप उनको दिन में दो बार मसाज कीजिए। एक बार मॉर्निंग में उनका मसाज रूटीन बनाइए जहां आप उन्हें 15-20 मिनट अच्छे से ऑयल से मसाज देंगे। मसाज देने के बाद 15-20 मिनट के लिए ऑयल को बॉडी पे लगे रहने देंगे और उसके बाद आप उन्हें नहला देंगे। यही सेम रूटीन आपको रात को भी सोने से पहले करना है। अगर आपके वहाँ समर्स हैं तो आप रात को सेम रूटीन फॉलो कर सकते हैं, अदरवाइज आप सिर्फ कोई मॉइस्चराइजर या क्रीम लेके बच्चे को अच्छे से मसाज रात को दे सकते हैं। आपने नोट किया होगा कि जब बच्चे को दिन में मसाज मिलती है तो उसके बाद बच्चा बहुत अच्छे तरीके से सोता है। तो जब आप रात को भी बच्चों को मसाज देते हैं तो उनके लिए ये एक स्लीप क्यू की तरह काम करता है, जो उनकी स्लीप ट्रेनिंग में भी मदद करता है। रात के टाइम भी मसाज करने से बच्चों को बहुत अच्छी नींद आती है और बच्चे लंबे घंटों के लिए सोना भी धीरे-धीरे शुरू कर देते हैं। सो गाइज, यहाँ पे मसाज के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ Dabur Lal Tail, जिसको जाना जाता है ग्रोथ वाली मसाज के लिए। ये आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट से बना है और क्लिनिकल रिसर्च के अकॉर्डिंगली ये तेल देता है दो गुनी फास्टर फिजिकल ग्रोथ। इसका बेस ऑयल है तिल का तेल, जो मसल्स और बोन्स को स्ट्रॉन्ग बनाता है और साथ ही इसमें उड़द दाल है जो मसल्स और बोन्स को नरिश भी करती है। सही ऑयल के साथ सही मसाज टेक्निक और हाथ का प्रेशर भी बहुत इंपॉर्टेंट है सही रिजल्ट्स पाने के लिए।
ये मैंने ऑयल हाथ में लेके अपने हाथों को रब किया ताकि मेरे हाथ वार्म हो जाएं, बेबी को ठंड ना लगे, और फिर हल्के प्रेशर के साथ मसाज करना शुरू किया। बेबी की जैसे जैसे एज बढ़ती है आप अपने हाथ का प्रेशर भी थोड़ा सा इंक्रीज कर सकते हैं। Dabur Lal Tail का टेक्सचर थोड़ा सा थिक है क्योंकि इसमें तिल का तेल है, बट मुझे अप्लाई करते हुए ये बहुत ही स्मूथ लगता है। इसका रेड कलर कोई आर्टिफिशियल कलर नहीं है बल्कि रतन जोत की वजह से है। रतन जोत एक आयुर्वेदिक हर्ब है जिसको माना जाता है टू प्रिवेंट स्किन इन्फेक्शंस। इसमें कैम्फर भी है जो ब्लड सर्कुलेशन पे काम करता है और बॉडी को एक कूलिंग इफेक्ट देने का काम करता है, और इसमें शंख पुष्पी भी है जो स्किन को ग्लो देता है। इनफैक्ट अगर आप एक न्यू मॉम हो तो आप जानते होंगे कि आपको भी postpartum पीरियड में रोज मसाज करने की ज़रूरत है। बॉडी में काफ़ी पेन होता है, बॉडी की रिकवरी होती है, मसल्स काफ़ी दर्द करते हैं। तो मैंने भी अभी नूर के बाद जो मसाज कराई है उसमें यही ऑयल यूज़ किया है और मैंने खुद बहुत डिफरेंस अपनी बॉडी में फील किया है। सो, 15 से 20 मिनट आप मसाज प्रोसेस कंटिन्यू करो। इसमें आप अपने बेबी से बात करो, गाने गाओ, बैकग्राउंड में म्यूजिक लगा दो ताकि एक अच्छा एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाए। और ये मसाज आप उस टाइम पे करो जब बेबी को फीड लिए हुए एटलीस्ट आधा घंटा हो चुका है, ताकि बेबी स्लीपी नहीं है, बेबी हैप्पी है, तो वो मसाज भी इंजॉय करेगा। इसके बाद आप लोई भी लगा सकते हो जो बच्चों के हेयर रिमूवल के लिए लगाई जाती है, वो भी आप मसाज के बाद कर सकते हो। और उसके बाद आप 15 से 20 मिनट ऐसे ही बेबी को रहने दो, उनको रैप कर दो किसी कपड़े में और फिर आप बाथ के लिए ले जाओ। अब आप नोट करोगे कि Dabur Lal Tail में एक अलग सी फ्रेग्रेंस है, बट गाइज ये फ्रेग्रेंस बेबीज को बिल्कुल भी इरिटेट नहीं करती है। ये फ्रेग्रेंस इसमें ये जो आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स है इसकी वजह से है। जब आप बेबी को बाथ दोगे तो ये जो ऑयल है ये बहुत आसानी से निकल भी जाता है। बस बाथ खत्म होने के बाद क्विकली बेबी को मॉइस्चराइज कर दो और आपका बेबी बिल्कुल फ्रेश है और सोने के लिए रेडी है। इसी तरीके से एटलीस्ट बच्चे के फर्स्ट बर्थडे तक आप कोशिश करो कि आप रोज़ उन्हें ये ग्रोथ वाली मसाज ज़रूर दें। उसके बाद टोटली आपके और आपके बच्चे के ऊपर है कि आप कंटिन्यू करना चाहते हैं या नहीं। मेरे पाँच साल के बेटे को अब हम हफ्ते में सिर्फ एक बार ही इस तरीके की मसाज दे पाते हैं, बट बेटी को हम रोज़ ऐसी मसाज दिन में दो बार देते हैं। तो गाइज मसाज से हमने बच्चे की स्ट्रेंथ डेवलप करी। अब हमारा दूसरा टिप है कि हम डेली बच्चे को एक्सरसाइज कराएंगे। एक्सरसाइजेस बहुत अच्छी एक्टिविटी भी है, बच्चे की काफ़ी मूवमेंट होती है, बच्चे थकते हैं और साथ ही उनकी स्ट्रेंथ डेवलपमेंट होता है, मसल डेवलपमेंट होता है, फ्लेक्सिबिलिटी आती है बॉडी में। तो ये हमें करना है। एक्सरसाइजेस से रिलेटेड क्या टिप्स हैं? सबसे पहले कि एक्सरसाइज में और फीड में कम से कम आधे घंटे का गैप होना चाहिए। एक्सरसाइज तब करनी है जब बच्चा बिल्कुल फुली अवेक है, हैप्पी है, वो परफेक्ट टाइम है एक्सरसाइज करने का। बेस्ट तरीका है कि एक्सरसाइज आप एक फ्लैट सरफेस पे करें, उससे बच्चों को और भी ज़्यादा स्ट्रेंथ मिलती है। फ्लैट सरफेस सेफ होना चाहिए, हाइजीनिक होना चाहिए और आप खुद वहाँ पे बैठे होने चाहिए, अंडर सुपरविजन होने चाहिए। अब क्योंकि मेरी बेटी अभी ढाई महीने की है तो हम ज़ीरो टू थ्री मंथ में बच्चे के साथ क्या एक्सरसाइज कर सकते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। तो सबसे पॉपुलर एक्सरसाइज है टमी टाइम। टमी टाइम मतलब बच्चे को आपने पेट के बल उल्टा कर दिया, उसके हाथों को सीधा कर दिया और आप बच्चे को खुद से अपने नेक को कंट्रोल करने दें। आपको बस ध्यान ये रखना है कि किसी भी पॉइंट पे बच्चा अपना नाक नहीं दबाए, क्योंकि उसकी सांस में प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। मेरी बेटी नूर जब बहुत ही छोटी थी तब से ये टमी टाइम कर रही है। हर बार जब हम डायपर चेंज करते हैं तो हम उसे टमी टाइम देते हैं और इससे बच्चे की जो है नेक कंट्रोल, जो पहला माइलस्टोन है, उसमें आप देखेंगे कि वो कितनी जल्दी ये अचीव कर लेता है। तो टमी टाइम आप फ्लैट सरफेस पे कर सकते हैं, उससे बच्चे को ज़्यादा हेल्प मिलेगी स्ट्रेंथ डेवलप करने में। अगर आप एक गद्दे पे करेंगे तो बच्चे की रियली स्ट्रेंथ डेवलप नहीं होगी क्योंकि बच्चा पावर ही नहीं लगा पाएगा। और दूसरा, आप अपनी चेस्ट पे भी लिटा के कर सकते हैं, स्पेशली पापा लोगों को बहुत मज़ा आता है ये करने में। So tummy time is a great exercise. दूसरी एक्सरसाइज है बाइसिकल लेग्स। तो ये भी आप कभी भी कर सकते हो, बच्चे को इसमें मस्ती भी बहुत होती है। एक एक लेग करके भी कर सकते हो और दोनों लेग्स इकट्ठे भी कर सकते हो। इससे गैस भी रिलीव होती है और बच्चे की लेग्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरी एक्सरसाइज है क्रॉस ओवर। तो हाथों और पैरों का आपने क्रॉस ओवर एक्सरसाइजेस करानी है। ये बच्चे के ब्रेन डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है और बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी के लिए भी ये एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी होती है। एंड लास्ट एक्सरसाइज है हाथों की। तो हाथों को ऊपर करना, नीचे करना, ओपन करना, क्लोज करना, ये एक्सरसाइजेस आप कीजिए ताकि बच्चे की पूरी बॉडी खुल जाए, क्योंकि बच्चे मदर के वूम में बिल्कुल कर्ल्ड अप होते हैं तो उनकी बॉडी को खोलना बहुत ज़रूरी होता है, स्ट्रेच आउट करना बहुत ज़रूरी होता है, जो आप धीरे धीरे करेंगे। इनिशियली आप देखेंगे वो अपने पैर फोल्ड करके रखते हैं, हाथों को भी बिल्कुल टाइट करके रखते हैं, बट मसाज के टाइम में स्पेशली जब आप ये एक्सरसाइजेस बच्चों के साथ करेंगे तो उनकी बॉडी बहुत अच्छे तरीके से खुल जाएगी। इससे उन्हें रोल ओवर करने में, क्रॉल करते हुए आगे बढ़ने में बहुत मदद मिलेगी। So guys, as a mother of two kids, मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बता सकती हूँ कि रोज़ मसाज करना, सही टेक्निक से मसाज करना, सही ऑयल से मसाज करना और रोज़ एक्सरसाइजेस करना, बस इतना ही चाहिए बच्चे को अपने फिजिकल डेवलपमेंट को मीट करने के लिए। हर बच्चे का फिजिकल डेवलपमेंट अलग-अलग टाइम पीरियड पे होता है। कोई रूल बुक नहीं है कि इस महीने तक ये हो जाना चाहिए या उस महीने तक वो हो जाना चाहिए। जनरल गाइडलाइंस होती हैं, बट अगर आपके बच्चे उस गाइडलाइन पे एग्जैक्टली वो माइलस्टोन मीट नहीं कर रहे हैं तो घबराइए नहीं। हर बच्चा अलग होता है, कोई बच्चा कोई चीज़ पहले करता है, कोई बच्चा कोई चीज़ बाद में करता है। जैसे मैं काफ़ी सरप्राइज थी ये देख के कि जब मेरा बेटा हुआ था तो उसका पहला दांत छः महीने में आया था, बट मेरी बेटी के दो दांत पौने दो महीने में आ गए हैं। Isn't it a big surprise? ये किसी बुक में नहीं लिखा है, ये बहुत ही रेयर है, बट ऐसा होता है। So again with babies life is full of surprises. आप अपनी तरफ से एफर्ट करते रहिए जैसे मैंने आपको इस वीडियो में बताया, and you will definitely help them meet their development milestones. And guys, जहां तक बात रही Dabur Lal Tail की, तो ये बहुत पॉपुलर है, बहुत सालों से यूज हो रहा है और बहुत ईजिली हर जगह अवेलेबल है, बट मैं फिर भी आपके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां जाके इसे चेकआउट कर लीजिएगा। Thank you everybody, bye bye.